उनको नक्सलियों ने पकड़ा है कि नहीं, कि वो कहाँ है, हमें कुछ भी नहीं पता।
मेरे मामा mister Badal Murmu CRPF one nine seven battalion Chaibasa पे ड्यूटी पे थे। सेवन जनवरी 2023 से उन्होंने छुट्टी के लिए अप्लाई किया हुआ था। एंड सिक्स जनवरी 2023 सुबह उनको एक फ़ोन आता है अपने कैंप के तरफ़ से और ड्यूटी पर भेजा जाता है सारजमबुरु की तरफ़। मेरे मामा अपना बाइक लेके निहत्थे निकल पड़ते हैं ऑन ड्यूटी। उस दिन से लेकर आज तक 6 जनवरी 2024 हो गया, लेकिन आज तक उनकी कोई खबर नहीं मिल पाई। इस एक साल में वो कहाँ है, उसके बारे में कुछ नहीं पता चला। उनकी वाइफ मिसेस झानो मुर्मू, झारखंड सरकार, भारत सरकार का हर एक दरवाज़ा खटखटाई, लेकिन ना उनको मदद मिली, ना उनको आश्वासन मिल पाया। चिट्ठी पे चिट्ठी लिखा गया भारत सरकार को, लेकिन सब खामोश थे। पुलिस ऑफिसर्स एंड डिपार्टमेंट से सिर्फ़ एक ही जवाब मिल पा रहा है कि हम ढूंढ रहे हैं। ढूंढते ढूंढते एक साल बीत गया, लेकिन अभी तक उनके बारे में कुछ नहीं पता चल पाया है। क्यों नहीं मिल पा रही है उन्हें मदद? क्यों उनके केस को प्रायोरिटी नहीं दिया जा रहा है? जस्ट बिकॉज़ इसलिए क्योंकि वो एक आदिवासी थे, या फिर इसलिए क्योंकि वो एक मामूली CRPF जवान थे, या फिर इसके अलावा कोई और भी रीजन है? मेरे मामा के सिचुएशन के बदले अगर एक बड़ा ऑफिसर होता या फिर कोई मिनिस्टर होता तो क्या भारत सरकार या फिर झारखंड सरकार इस केस को इतना लूजली प्रायोरिटाइज करता? क्यों उनके केस को प्रायोरिटी नहीं दिया जा रहा है? क्यों यूट्यूब पे उनका नाम बार बार बदनाम किया जा रहा है? क्यों गलत इन्फॉर्मेशन इधर उधर फैलाई जा रही है? हर जगह से र्यूमर्स सुनने को मिलते हैं, लेकिन डिपार्टमेंट के तरफ़ से कुछ नहीं बताया जा रहा है। उनका केस कितना प्रोसीड हुआ, क्या एविडेंस मिले, कुछ भी नहीं बताया जा रहा है आज तक। एक साल हो गया इस केस को। क्या झारखंड सरकार और भारत सरकार काम इसी तरह धीरे धीरे होता है, या फिर जस्ट इसलिए क्योंकि वो एक आदिवासी है? पुलिस का काम है उनको ढूंढना। एक साल से वो ढूंढ ही रहे हैं, लेकिन अभी तक कुछ नहीं पता चल पा रहा है। इस तरह कैसे हो सकता है? उनके घर पे उनके पिताजी थे जो अगस्त में अपने बेटे को वेट करते करते गुजर गए। अब उनके फैमिली में केवल उनकी वाइफ, उनका एक छोटा बेटा है, उनको देखने के लिए कोई नहीं है। वो इकलौते इंसान थे जो घर चलाते थे। एक साल से उनकी वाइफ, उनका बेटा, उनका होल फैमिली वेट कर रहा है रो रो के। क्या इंडियन गवर्नमेंट इतनी कमज़ोर है कि एक सोल्जर का प्रोटेक्शन नहीं कर सकती? क्या इतनी कमज़ोर है कि एक मिसिंग आदमी को ढूंढ नहीं सकती है? क्या इतनी कमज़ोर है कि उसके बारे में कोई एविडेंस गैदर नहीं कर पा रही है? हमें अभी तक नहीं पता है, पता नहीं वो ज़िंदा भी है या मैं हाथ जोड़ के झारखंड सरकार, भारत सरकार, आप सभी को रिक्वेस्ट करती हूँ, प्लीज़ इस केस को प्रायोरिटी दिया जाए, एक उजड़ता हुआ घर को बचाया जाए, वो जहाँ कहीं भी है उन्हें ढूंढ निकाला जाए और प्लीज़ उनकी केस को प्रायोरिटी दिया जाए। बस एक साल हो गया, एक साल हो गया उनके बारे में कोई खबर नहीं मिल पाई। मैं हाथ जोड़ के अपने हर एक फैमिली मेंबर, उनकी वाइफ के बिहाफ में ये चीज़ बोल रही हूँ, हाथ जोड़ के भीख मांग रही हूँ इंडियन गवर्नमेंट को, झारखंड गवर्नमेंट को, प्लीज़ उनका केस को प्रायोरिटी दिया जाए, डीले ना किया जाए और उनको ढूंढ लिया जाए। Thank you so much.
CRPF क्या मतलब बताइए उसको?
CRPF में थे।
कौन सा बटालियन?
197 बटालियन चाईबासा में थे।
कब लापता हुए थे?
6 जनवरी 2023 को अभी तक साल भर बीतने वाला है। अभी तक
कहाँ कहाँ गए थे आप मदद मांगने?
हम लोग गए थे एसपी साहब से भी मिले डीजी साहब से भी मिले हम लोग लेटर भी लिखे हैं राष्ट्रपति को भी लेटर लिखे हैं। सब जगह हम लोग मिले सब नेता मंत्री से भी मिले हैं लेकिन कोई मदद नहीं मिल पा रही है सब आश्वासन ही देते हैं।